Hello guys, welcome to Sagar robotics. यार आपके घर में भी इस तरीके का जो मॉस्किटो रैकेट होता है वो पड़ा ही होगा, इसीलिए आपने इस थंबनेल के ऊपर वीडियो के ऊपर क्लिक किया है ताकि इस तरीके का जो मॉस्किटो बैट है उसका यूज़ करके आप वोल्टेज बूस्टर बना सको। तो ये जो मॉस्किटो बैट होता है मोस्टली ये कभी भी ख़राब हुआ हुआ नहीं होता है ज़्यादातर के केसेस में। इसके अंदर एक जो बैटरी लगी हुई होती है वही डैमेज हो जाती है, डेड हो जाती है, जिसके कारण ये जो मॉस्किटो बैट है ये बंद पड़ जाता है। लेकिन उस कंडीशन के अंदर हम इस बैट को फेंक देते हैं, लेकिन हम इसको फेंकेंगे नहीं। इसके अंदर भी एक जो सर्किट होता है वो वोल्टेज बूस्टर ही होता है। कैसे मैं आपको बता देता हूँ। इसके अंदर जो बैटरी लगी हुई है वो होती है 3.7 वोल्ट की या फिर 4 वोल्ट की बैटरी। तो उस बैटरी के ये जो अंदर लगे हुए सर्किट रहता है वो 2000 केवी, 2000 वोल्टेज मतलब 2 केवी तक कर देता है। मतलब इतना पावरफुल वोल्टेज बूस्टर इसके अंदर हमें मिल जाता है। लेकिन हमें इतना ज़्यादा भी वोल्टेज नहीं चाहिए। हमें जो 3.7 वोल्ट की बैटरी है उसको सिर्फ और सिर्फ 12 वोल्ट के अंदर बूस्ट करने वाला एक वोल्टेज बूस्टर सर्किट चाहिए। तो इसके अंदर का जो सर्किट है उसको हम निकालेंगे और उसको कुछ ऐसा मॉडिफाई करेंगे कि वो हमें 12 वोल्ट का आउटपुट दे सके, जिसका यूज़ करके हम किसी भी मोटर को, लाइट को, 12 वोल्ट की जो चीज़ें उनको 3.7 वोल्ट से चला सको। तो चलो शुरू करते हैं इस वोल्टेज बूस्टर की मेकिंग। तो गाइज इस तरीके का जो मॉस्किटो बैट है उसके ये जो 1, 2 और ये 3, इन तीनों स्क्रू को खोलने के बाद अगर आप ये वाला सेक्शन खोलोगे तो उसके अंदर आपको इस तरीके का एक पीसीबी मिलेगा। तो यही पीसीबी हमारे इस वीडियो के अंदर काम का है, बाकी का जो बैट है उसका हमें कोई काम नहीं है। तो यहाँ पे मेरे पास इसी तरीके के और एक बैट मैंने खोला था, उसके अंदर का ये पीसीबी मैंने निकाल लिया है। तो चलो मैं आपको इसको थोड़ा सा समझा देता हूँ कि ये किस तरीके से वर्क करता है। तो ये जो पीसीबी होता है इसके अंदर ये वाला इधर का जो एक सेक्शन है ये चार्जिंग के लिए है, मतलब इसके अंदर जो बैटरी लगी हुई होती है उसको चार्ज करने के लिए होता है। लेकिन इसका हमें कोई भी काम नहीं है। इसके अंदर के कुछ कंपोनेंट्स हैं जिनका हमें यूज़ करना है वोल्टेज बूस्टर बनाने के लिए। तो इनके ये जो पीसीबी है इसके अंदर ये जो ट्रांजिस्टर के आगे के जो सारे कंपोनेंट्स है ये वोल्टेज बूस्टर का काम करते हैं। तो यहाँ पे ये एक कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि 2 केवी का मतलब 2000 वोल्टेज का है। तो ये यहाँ से हम इसको 3.7 वोल्ट इनपुट के अंदर देते और यहाँ से 2000 वोल्टेज निकलता है, मतलब काफ़ी ज़्यादा निकलता है। लेकिन हमें 12 वोल्ट ही निकालना है, जैसे मैंने आपको पहले भी कहा। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसका ये जो ट्रांजिस्टर है, एक रेजिस्टर है और एक ट्रांसफार्मर, बस इस पीसीबी के ऊपर के तीन कंपोनेंट और ये एक यहाँ का डायोड, यहाँ का लो, यहाँ का लो, कोई भी आप इसके अंदर का एक डायोड, इस तरीके के चार कंपोनेंट सिर्फ इस पीसीबी से निकालने और एक कंपोनेंट जो कि बाहर से ले आना है, मतलब किसी और पीसीबी से ले आना है। तो चलो इन जो कंपोनेंट है इनको पहले हम डिसोल्डर कर लेते हैं, उसके बाद इनको हम अरेंज करेंगे। लेकिन इनको डिसोल्डर करने से पहले आपको एक बार ये जो प्लेट है उसको चेकआउट कर लेना है कि ये वर्किंग कंडीशन के अंदर है या इसका ट्रांजिस्टर वगैरह कुछ डेड आउट हो चुका है और ये कितना पावरफुल है वो भी आपको पता लग ही जाएगा। तो चलो इसको मैं एक बार आपको चेकआउट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने एक इस तरीके की 3.7 वोल्ट की बैटरी ले ली है। तो इसको यहाँ पे प्लस लिखा हुआ आपको दिख ही रहा होगा, पीसीबी के ऊपर प्लस और माइनस लिखा हुआ होता है। तो यहाँ पे प्लस लिखा हुआ है और यहाँ पे अगर देखोगे तो माइनस लिखा हुआ है, लेकिन ये जो माइनस है ये स्विच के थ्रू गया हुआ है और ये एक पुश स्विच है इसके अंदर से भी गया हुआ है। तो इसलिए हम क्या करेंगे कि जो निगेटिव है उसको सीधा यहाँ पे स्विच के अंदर दे देंगे, जिससे कि हमें स्विच की कोई ज़रूरत नहीं होगी, स्विच बाईपास हो जाएगा और जो हाई वोल्टेज जनरेट होगा वो यहाँ पर होगा। तो इसलिए मैं यहाँ पे इस तरीके का पेचकस स्क्रू ड्राइवर लगा देता हूँ, जिससे कि आपको यहाँ पे एक स्पार्क दिखाई देगी। तो चलो एक बार ध्यान से देखना, मैं इसकी जो वायरिंग है उसको कनेक्ट करता हूँ। तो देखो कितनी ज़्यादा पावरफुल के साथ इसने जो स्पार्क है उसको जनरेट किया था। मैं फिर से दिखा देता हूँ आपको। देखो कितनी ज़्यादा पावरफुल इसके अंदर वोल्टेज आ रहा है। इसको थोड़ा सा पास में रखेंगे तो ये एक जैसा कंटिन्यूस चलता ही रहेगा। तो चलो मैं एक बार फिर से कोशिश करता हूँ। देखो कितना ज़्यादा वोल्टेज इसके अंदर बूस्टअप हो रहा है, आप देख ही सकते हो। तो जो मैंने आपको बताया वोल्टेज बूस्टर के लिए रिक्वायर्ड है, जैसा ये ट्रांजिस्टर हो गया, ये हमारा ट्रांसफार्मर हो गया, ये एक रेजिस्टर और एक कोई भी डायोड, तो इनको यहाँ से जल्दी से डिसोल्डर कर लेते। तो गाइज इस मॉस्किटो वाले पीसीबी से हमने ये फेराइट का ट्रांसफार्मर, ये D eight eight two P number का एक ट्रांजिस्टर, ये एक छोटा सा रेजिस्टर और एक डायोड निकाल लिया है। तो गाइज इन सारे कंपोनेंट का यूज करके हमें वोल्टेज बूस्टर बनाना है। तो इसके लिए सारे जो कंपोनेंट है उनको हमें एक दूसरे के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा। तो इनको एक दूसरे के साथ आप सीधा इस तरीके से भी जैसे कनेक्शन होते हैं, मतलब मैं आपको सर्किट डायग्राम प्रोवाइड कर दूंगा तो उस तरीके से भी कर सकते हो, लेकिन मैं इसको थोड़ा प्रोफेशनल वे के अंदर ट्राई कर रहा हूँ। तो प्रोफेशनल वे के अंदर ट्राई करने के लिए मैंने इस तरीके का एक कॉपर क्लैड का जो बोर्ड आता है, पीसीबी बोर्ड आता है, उसका यूज कर रहा हूँ। तो इसको मैंने ले लिया है। तो इसके ऊपर जिस तरीके से हमारे पहले कंपोनेंट मतलब पहले पीसीबी के ऊपर अरेंज्ड थे, उसी तरीके से मैं इस पीसीबी के ऊपर ऐसे कुछ इनको अरेंज कर लूँगा। तो ऐसे कुछ सोल्डरिंग कर, मतलब ऐसे हम इसको छेद कर लेंगे। उसके बाद ये जो पीसीबी है उसको डिज़ाइन कर लेंगे, इसको क्लीन कर लेंगे, ईचिंग कर लेंगे और उसके बाद सोल्डरिंग कर देंगे इन सारे कंपोनेंट्स को। तो ये जो पीसीबी का काम है ये मैं आपको इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ ताकि आप इस तरीके का पीसीबी का काम नहीं भी करोगे तो चल जाएगा।
अब जिस तरीके से मैं आपको सर्किट डायग्राम प्रोवाइड कर दूंगा तो उस सर्किट डायग्राम का यूज़ करके आप एक दूसरे के साथ सारे कंपोनेंट्स कनेक्ट करके इस वोल्टेज बूस्टर को बना सकते हो, जैसे मैंने आपको पहले वीडियो में दिखाया है। उस पिछले वाले तरीके से भी आप इसको बना सकते हो, लेकिन इस बार मैंने जैसा आपको कहा कि ये जो पीसीबी है इसका यूज़ करके मैं बनाने वाला हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो कि पीसीबी के ऊपर छेद कर लिए हैं। तो छेद इसलिए किए हैं ताकि यहाँ पे हमारे जो कंपोनेंट है वो फिट हो सके। ये हमारे पीसीबी की फ्रंट साइज है और इस साइड से अगर आप देखोगे तो इसके ऊपर मैंने प्रिंटिंग की है, प्रिंट कलर किया हुआ कॉपर है वही रह जाएगा। तो चलो इस प्रोसेस से भी हम इस पीसीबी को निकाल लेते हैं। सो गाइज हमारा जो पीसीबी था उसको मैंने सॉल्यूशन के अंदर क्लीन कर लिया है और ये कुछ इस तरीके का बन चुका है। तो चलो जल्दी जल्दी हमारे जो सारे कंपोनेंट्स है उनको इसके ऊपर सेट करना शुरू करते हैं। छेद है इनके अंदर हमारा लग जाएगा ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर को जो ये वाला जो साइड है ये इसका प्राइमरी साइड है, उसको हमें ट्रांजिस्टर के साइड से लगाना है। तो इसको इस तरीके से यहाँ पे सेट कर दिया। अब जल्दी से नीचे की साइड से हम सोल्डर कर लेते हैं। गाइज हमारा जो ट्रांसफार्मर था वो सोल्डर हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो सारे पॉइंट्स है उनके साथ ट्रैक्स जा चुके हैं, लेकिन ये जो दो पॉइंट्स है इनके साथ कोई भी ट्रैक कनेक्टेड नहीं है। ये इसलिए कनेक्टेड नहीं है ताकि ये जो है हाई वोल्टेज 220 या फिर 440 वोल्टेज जो आउटपुट होता है उसके टर्मिनल से, लेकिन इनका हमें कोई भी काम नहीं है, इसलिए मैंने इनको खुला छोड़ दिया है। तो अब ये जो इस साइड में तीन दिख रहे हैं पॉइंट्स आपको, जो ट्रांजिस्टर है वो लग जाएगा। ट्रांजिस्टर का ये जो नंबर लिखा हुआ पार्ट है वो हमें ट्रांसफार्मर के साइड में करना है और इस तरीके से इसको भी यहाँ पे सोल्डर कर लेते। ट्रांजिस्टर ट्रांसफार्मर तो लग चुका है। अब ये जो रेजिस्टर है इसको यहाँ पे लगाना है, तो चलो इसको भी जल्दी से सोल्डर कर लेते। अब यहाँ पर कनेक्ट करना है डायोड। डायोड को आपको यहाँ पे एक सिल्वर कलर का रिंग दिख रहा होगा, तो ये इसका निगेटिव पार्ट होता है। मतलब अगर इस साइड से दोगे पॉजिटिव तो यहाँ से पॉजिटिव निकलेगा, तो इसलिए हमें ये जो रजिस्टर की साइड है उसकी साइड में ब्लैक वाला पार्ट लगाना है और जो सिल्वर लाइंड पोर्शन है उसको बाहर की साइड में रखना है, इस वाली साइड में, और उस तरीके से इसको यहाँ पे सोल्डर कर लेना है। तो चलो जल्दी से ये हमारे सारे कंपोनेंट जो कि हमने बैट की प्लेट से निकाले थे मॉस्किटो रैकेट से, वो सारे के सारे तो आ चुके हैं। कैपेसिटर, ये मतलब ट्रांजिस्टर, डायोड और ये ट्रांसफार्मर और ये रेजिस्टर। अब सिर्फ एक्सटर्नल एक कंपोनेंट लेना है आपको, जो कि किसी भी पुराने पीसीबी के ऊपर या मोबाइल चार्जर के ऊपर भी मिल सकता है। ये जो है 25 वोल्ट का 100 माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर, तो इसकी ये जो ब्लैक वाली लाइन है ये निगेटिव पार्ट होता है और ये जो दूसरा वाला पार्ट है पॉजिटिव होता है। तो जो डायोड की लाइन है उसके साथ हमें पॉजिटिव वाला पार्ट अटैच करना है और निगेटिव वाला पार्ट इस साइड में छोड़ना है। तो इस तरीके से इसको भी यहाँ पे सोल्डर कर लेना है।
तो गाइज़ हमारा जो वोल्टेज बूस्टर सर्किट है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। ये रहा इसका इनपुट और ये रहा आउटपुट। तो चलो इसको यहाँ पे इनपुट के साइड से 3.7 वोल्ट की बैटरी लगाते हैं और आउटपुट के ऊपर वोल्टेज चेक करते हैं कि हमें कितना वोल्टेज यहाँ पर मिल रहा है। गाइज इस बूस्टर के जो इनपुट वाले वायर थे उसके साथ मैंने पॉजिटिव वाली वायर जो थी उसको बैटरी के अटैच कर दिया है और इसके आउटपुट के लिए मैं आपको ये जो 12 वोल्ट का एलईडी है इसको लगा के दिखाने वाला हूँ। तो ये आप देख सकते हो इसकी पॉजिटिव वायर है और ये जो है निगेटिव वायर है। तो एक बार मैं आपको इसको बैटरी से भी चला के दिखा देता हूँ कि ये चलता है या नहीं। तो देखो सीधा बैटरी से कनेक्ट करने पे इसमें का जो लाइट है कोई भी नहीं जल रहा है, बिल्कुल भी नहीं जल रहा, क्योंकि ये 12 वोल्ट के ऊपर चलने वाला है। तो अब हम यहाँ पे इसकी जो पॉजिटिव है उसको आउटपुट के साथ अटैच कर देते और निगेटिव को भी सोल्डर कर देते और फिर यहाँ पे पावर दे के देखते हैं कि 3.7 वोल्ट से ये जो लाइट है ये चल पाते हैं या नहीं। तो गाइज़ मैंने लाइट की जो पॉजिटिव निगेटिव थी उनको सोल्डर कर दिए और अब बैटरी की निगेटिव यहाँ पे जैसे ही लगाई तो आप देख सकते हो कि जो एलईडी है वो पूरे फुल ब्राइटनेस के साथ जल रहे हैं। और आपको इस साइड से भी दिखा देता हूँ कि जो हमारा सर्किट था वही सर्किट है और इसके ऊपर जो 12 वोल्ट की एलईडी है वो अच्छे से जल रही है, मतलब वोल्टेज को ये बूस्ट कर रहा है। तो अब यहाँ पे मैं आपको एक बार मल्टीमीटर लगा के भी चेकआउट कर देता हूँ कि आउटपुट में से कितना वोल्टेज आ रहा है। यहाँ पे पहले मैं आपको जो बैटरी के वोल्टेज है उनको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो कि बैटरी के अंदर 4 वोल्टेज हमारा है। तो अब इसकी वायर जो है उसको हम यहाँ पे सोल्डर ही कर देते सीधा, जिससे कि हमें मेजर करने में कोई दिक्कत ना आए। यहाँ पे यहाँ पे कनेक्ट किया, हमारा जो एलईडी है 12 वोल्ट का वो जल रहा है। और अब यहाँ पे एक बार आउटपुट देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो 10 वोल्ट है वो इसमें से आउटपुट आ रहा है, मतलब जो बैटरी है 4 वोल्ट की 3.7 वोल्ट की उसमें से 10 वोल्ट तक बूस्ट कर दे रहा है। मतलब काफ़ी सही से ये यहाँ पर हमारा वोल्टेज बूस्टर वर्क कर रहा है। ये जो एलईडी है थोड़े ज़्यादा लोड वाले ज़्यादा वेटेज के, इसलिए थोड़ा सा ये वोल्टेज को कम कर दे रहा है। और बैटरी अगर यहाँ पे थोड़ी कम चार्ज है और कम एमएएच की है, अगर ज़्यादा एमएएच की बैटरी लगाओगे तो यहाँ से पूरा 12 वोल्ट आएगा। तो अब एक बार हम यहाँ पे एलईडी जो है इनको निकाल के देख लेते हैं और यहाँ पे एक 12 वोल्ट का मोटर भी लगा के देख लेते हैं कि मोटर जो है वो घूमता है या नहीं।
तो गाइज अब यहाँ पे हम जो है डीसी मोटर जो आता है 12 वोल्ट का बड़े साइज़ का उसको सोल्डर करते हैं और अब चला के देखते हैं कि चल पाता है या नहीं। तो देखो यार गाइज आप देख सकते हो कि हमारा जो डीसी मोटर है वो भी इससे चल जा रहा है। मतलब अगर मोटर चल जा रहा है तो बूस्टर कितना ज़्यादा पावरफुल होगा वो तो आपको पता ही होगा। मैं अब आपको इस मोटर की साउंड भी सुना देता हूँ कि मोटर कितनी ज़्यादा तेज़ चल रही है। मतलब यार गाइज हमारा बूस्टर जो है सक्सेसफुली वर्क कर रहा है, 100% वर्किंग है। आप इसको बना सकते हो, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल भी है, क्योंकि जो बूस्टर बनाए जाते हैं उनके ऊपर सिर्फ एलईडी चलाए जाते हैं, लेकिन मैंने इसके ऊपर आपको मोटर भी चला के दिखाया। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर ना हो तो सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइज।